नगच्या में बिविन समाजिक संस्ताओं द्वारा निकाली गई आक्रोश यात्रा कहा मंचलों में कहीं न कहीं नहीं है कानून का डर जिसके कारण वो अपराद करने से पुर्व सोचते नहीं हैं। नगच्या के विविन समाजिक संस्ताओं ने काली पट्टी लगा कर मार्च किया। आज के समय में लोगों के मन से डर हट गया है, डर खत्म हो गया है। जो जानता है कि ऐसे करने वाले बच निकले हैं, बच जाएंगे, पची सो साल केस चलेगा। इस सरकार नेता की अब आज न्याले में 27 घंटे के अंदर सुना जाता है। ऐसे केस के लिए भी, ऐसे काम के लिए, ऐसे की के लिए भी इस भी ट्राइल हो, जिसमें तुरत धुनवाई हो, तुरत सजा हो। इंकलाव जिंदाबाद, जिंदाबाद, जिंदाबाद! आज हम सभी नगोच्यानेगर के विभिन्द संताओं से सभी युवा आज इस इंडिल मार्च में बलतकारियों के खिलाप विरोध पर जसन नहेतु जमा हुए हैं निश्यती हमारी मोधी सरकार एक अच्छा कारे कर रही है और जो भी सरकार कुछ अच्छा कारे करती है तो लोगों की उमीदें उनसे और ज़्यादा बढ़ जाती है इस उमीद के तक मैं मोधी सरकार से यह आवान करना चाहता हूँ कि आपने बलकारियों के लिए जो फासी की सजा रखी है और बहुत से अपराद में आपने अपरादियों के फासी की सजा सुनवाई भी है लेकिन आज तक फासी की सजा पर कोई सुनवाई होने के बाद भी उन मुझीविवों को अभी तक फासी परदान नहीं की गई है मैं आज लोगच्राइक नगरासियों की इस आंदोलन के माध्यम से सरकार तक यावाज पहुंचाना चाहता हूँ कि आपके द्वारा जो कानून लाया गया है और बलतकारियों के लिए जो सक्ति सजार रखी गई है उसमें थोड़ी तेजी लाते हुए बलतकारियों को सरे आम चोक चड़ाओं पर हासी के सजा दी जाए और उस सजा का लाइब टेली काश पूरे भारत वर्स में दिखाया जाए जिन्दाबाद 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 जिंदाबाद जिंदाबाद इंकलाब जिंदाबाद जिंदाबाद दोस्तों इस तरह से यह करेडी के साथ ये दुराचार हूआ है और उसकी रेफ के वाद जो निर्मंभथ्या हुई है हम लोग काफी आख्रोष में हैं कापी मरमाहत हैं इस घटना की पूरा विर्ति नहीं हो समाध मगच्छा कि धर्ती एक संदेश देना चाहर है यह पूरे देश को यह घटना रुके यह घटना बंद हो हर मां बेटी शुरचित रहे हम यही आसा करते हैं इसी विश्वास के साथ प्लाथ कारियों के लिए उससे सच कानून लागर करें उससे सजा दिलाने के लिपाचिते हैं किया जिंदा बार जिंदा बार जिंदा बार! बहागर पूर नोगच्छिया सही तरनपदेश के लिए एक सवागार सूना मेरिज गडन आप कुछ सम्वनाए विवस्ता हम करेंगे नवगचिया का सबसे सस्ता और सबसे अच्छा विवस्था वाला जहां उपलब्द है एसी एवंदनेसी कमड़े मंडब डेकोडेशन लाइट म्यूजिक सिस्टम के साथ सभी आधोनिक विवस्था हैं आएं आपका इंतजार है होटल फुडफलाजा के सोना मेरिज गार्डन में मारा पता है सोना मेरिज गार्डन जीरो माइल लगचिया भागलपूर संपर्क सुत्र 9661904817 अगचिया का पहला फरनीचर सोरूम अब और भी नए आकरसिक डूप में गौरी संकर फरनीचर सोरूम फरनीचर फरनीचिंग एवं कीचन वेर के सभी सामान के साथ एक नए आकर्षक रूप में सीसम सागवन पलंग प्रिवेनी वेसाली कमपनी अल्मीरा सोफा सेट ड्राइनिंग सेट ड्रेसिंग टेबल ऑफिस फरनीचर भन्तेरस गौरी शंकर फरनीचर नवगच्या हाई स्कुल के सामने संपर्क सुत्र सौरव जैसवाल 97.96.11.005, 82.92.94.1.26 नवगच्या में पहली बार अंतररास्ट्री अस्तर का जीम वर्ल्ड जीम स्टेट बैंक के सामने 61.00 के समीप नवगच्या समाज को स्वस्त और ससक्त बनाने का एक उपकरम उन्यतया वातान कुलीत महला एवं पुर्सों के लिए अलग-अलग समय मोटापा, हाईलो, बीपी, थाराइट जैसी खतरनाक विमारी को खुद से दूर भगाए हमारा पता है वर्ड जीम नवगच्या स्टेट बैंक के सामने 61 बैंक के पास संपर्क सुत्र 9031696929 बैक च्वाइस बैक च्वाइस महिंद्र लसी वाले के सामने पुदार गली नवगच्या हमारे यहां उपलब्द है ट्रॉली बैग, डफल, स्कूली बैग, सुटकेस, लेडिस पर्स, जेन्स पर्स, चाता, रेन कोट सहित कई समान बीस रुपई से लेकर छे हजार रुपई तक का बैग है हमारे पास उपलब्द नवगच्या का एक मात्र दुकान जहां उपलब्द है अमेरिकन ट्विस्टर का समान एक बार अवश्य पधारे एक च्वाइस महंद्र लस्टी वाले के सामने वदार गली नवगच्या संचालक ड़र रजनी कांत देख हमारा संपर्क सूत है 82948525586 बैग है लेना तो बैग च्वाइस ही है जाना नवगच्या का गौरव त्रिशा खुआ मेकर शुदगी खुआ पनीर मक्षन के लिए एक बार अवश्य पधारें पता भवानी बुर नया टोला नवगच्या काली अस्ताउन के समीत संपर्क करें पुंदन कुमार जैसवाल 95.073.09789.21002 अपने बच्चे के सुनहरे भविश्य के लिए संपर्क जरूर करें अववाहन प्रदूशन जाच केंद्र आपके अपने मकनपूर चौक नवगच्या एनचेक 30 पर संपर्क करें सुभम धर्मकाटा एनच 31 अरभिन मेमोरियल पबलिक स्कूल के सामने मकनपूर चौक नवगच्या